So hello guys welcome back to carosiast मेरा नाम है Dikshant vyas और एक बार फिर से मैं आप लोगों का स्वागत करता हूँ आज की इस नई वीडियो के अंदर। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं हर अल्टरनेटिव डे आप लोगों के लिए ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से जुड़े हुए अपडेट के ऊपर एक वीडियो लेके आता हूँ। और आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले एक ऐसी कार के बारे में जिसने इंडियन मार्केट के अंदर जो इलेक्ट्रिक कार का सेगमेंट है उसके अंदर सबसे ज़्यादा जो शेयर्स है वो फिलहाल होल्ड करे हुए हैं। हम बात करने वाले हैं टाटा की nexon EV के बारे में। यह बिल्कुल भी सीक्रेट नहीं रहा है कि जो टाटा मोटर्स है वो अपनी जो nexon EV उसकी लॉन्ग रेंज वर्जन के ऊपर काम कर रही है और इस वाले व्हीकल को बहुत बार टेस्टिंग के ऊपर स्पॉट किया गया है। फिलहाल जो नए फ़ोटोज़ हमारे पास आए हैं उसके अंदर काफ़ी सारे जो इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं वो पता चले हैं, जैसे कि इसके अंदर जो टाटा ने कस्टमर से फीडबैक लिया है अपनी पुरानी nexon EV के ओनर से, उसी के हिसाब से टाटा अपनी नई nexon EV पे काम कर रहा है। वैसे भी टाटा आजकल बहुत ज़्यादा पॉजिटिवली काम कर रहा है अपने फीडबैक्स के ऊपर, और इस चीज़ का सीधा सीधा सबूत हमारे पास टाटा हैरियर और जो टियागो है इनके नए वाले जो अपडेट्स हैं वो हैं। अभी रिसेंटली टीम BHP की वेबसाइट के ऊपर कुछ nexon EV की फ़ोटोज़ है वो पोस्ट हुई थी, जिसके थ्रू हम डायरेक्टली देख सकते हैं कि जो टाटा है वो अपनी nexon EV के Longer Range का जो वर्जन है उसके ऊपर काम कर रहा है। जो nexon EV है इसको सून एक हाई परफॉर्मेंस वर्जन का जो अपडेट है वो मिलने वाला है, जिसके अंदर कुछ डिज़ाइन के अंदर ट्वीक्स वगैरह किए जाएंगे, इंटीरियर में कुछ और फीचर्स जो हैं वो ऐड किए जाएंगे। और उसी के साथ जो फिलहाल इसके अंदर 20.2 किलो वाट आवर की जो लिथियम आयन बैटरी मिल रही थी उसके साथ ही हमें एक और हायर वेरिएंट मिलेगा जिसके अंदर में 40 किलो वाट आवर्स की जो लिथियम आयन बैटरी है वो देखने को मिल जाएगी। पहले वाली बैटरी पैक जो है, छोटा वाला बैटरी पैक है, उसके साथ जो नेक्सॉन की क्लेम्ड रेंज थी वो थी 312 किलोमीटर, जो कि रफली कहीं ना कहीं 200 से 250 किलोमीटर के बीच की जो रियल वर्ल्ड कंडीशंस के अंदर रेंज थी वो दे दी थी। लेकिन अब जो ये नई वाली बैटरी आने वाली है इसके साथ जो क्लेम्ड रेंज रहने वाली वो ऑलमोस्ट 400 किलोमीटर्स के आसपास रहेगी, जो कि कहीं ना कहीं रफली 300 टू 320 किलोमीटर्स के आसपास जो रेंज है वो एक सिंगल चार्ज के अंदर निकाल देगी। जो पावर रहने वाली है वो सेम 129 PS की रहने वाली है और कोई भी जो पावर ट्रेन के अंदर चेंजेस है वो हमें देखने को नहीं मिलेगा नई वाली nexon EV के अंदर। और इस इंक्रीज रेंज के कारण ये जो कार है कहीं ना कहीं जो अपनी हाई एंड कार्स है जैसे कि M G Z S E V या फिर Hyundai Kona, इनके मुकाबले और ज़्यादा जो प्लीजिंग है वो हो जाएगी। फिलहाल जो nexon EV है इसने इलेक्ट्रिक कार मार्केट का 60% जो शेयर है वो कवर अप किया हुआ है और ओवरऑल जो टाटा है उसने अपनी nexon EV और टिगोर EV मिला के 75% के आसपास जो इलेक्ट्रिक कार मार्केट का शेयर है वो कैप्चर कर रखा है। और इसी के साथ एक और मेजर अपडेट जो हमें nexon EV के अंदर देखने को मिलेगा वो ये होगा कि आप जैसे फोटो के अंदर देख सकते हैं ये जो टेस्ट म्यूल स्पॉट हुआ है इसके अंदर रियर वाले जो व्हील्स है उसके ऊपर भी हमें Disc Brakes देखने को मिलेगा। तो जो nexon EV है इसके अंदर हमें ऑल फुल Disc Brakes जो है वो देखने को मिलने वाले हैं, जो कि इसकी ब्रेकिंग परफॉर्मेंस को कहीं ना कहीं पे काफ़ी अच्छे तरीके से इंप्रूव करेंगे। फिलहाल जो nexon EV है ये हमें तीन वेरिएंट्स के अंदर देखने को मिलती है, एक है XM, एक है XZ और XZ Lux। और उसी के साथ जो ये नया वाला वर्जन आने वाला है जिसकी रेंज जो है वो ज़्यादा होने वाली है, वो इन सारे वर्जन्स के ऊपर जो है फोर्थ वर्जन बन के टॉप के ऊपर बैठेगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you.